सूप्रभाद बच्चों, मैं डॉक्टर सवीता टांग साहे काचारे दूगी, आज मैं कक्षा बीए पाड सेकंड के लिए टेपर सेकंड में, जो कि हमारा निभन्द और नाटक का है, उसके अंतरकर हम निभन्द कवी करतव्वे के बारे में जानेंगे, उसमें पंडित माव प्रसाद दुवेदी ने जो विचार व्यक्त किये हैं, उनके बारे में जानेंगे, आदुनिक हिंदी साहित्य में गद्य साहित्य के यूग विदाहक आचारे महविल प्रसाद दुवेदी, संस्कृत, हिंदी, अर्वी, फार्सी, अंग्रेजी, गुजराती, मराती आदी अनेक भाशाओं के विद्वान थे, उन्होंने हिंदी के विकास के लिए जो कार्वे किया वह बहु आयामी था, उन्होंने अनेक ग्रंतों का हिंदी में अनुवात किया, उन्होंने उन विश्यों पर हिंदी में लिखा और लिखवाया, जिन पर हिंदी में साहित्य उन्होंने अपने समय के कवियों और लेखकों को नए नए विश्यों पर लिखने की प्रेणा दी। विचारों के बारे में जानेंगे। कविता तुकानती हो। किन्तु कविता में अर्थ सौंदर्य आवशक है। कवी की करविता तभी प्रभावशाली बन सकती है जब वहशुद्द और भाव वेंजन भाशा का प्रयोग करें। सार्थक तथा उप्रिव्ट शब्दावली के प्रयोग से ही कविता अपुर्व रसायन बनती है। अर्थ सौंदर्य अर्थात अर्थ की चारूता कविता का प्राण है। अश्निल्ता, ग्रामिल्ता तथा नीरस्ता से कवी को पचना चाहिए। कवीता मनुरंजक होने के साथ उपदेश मुलगी होनी चाहिए। यदि पाठक को कवीता पढ़ने से कोई प्रेणा नहीं मिलती तो वह कवीता बहुत प्रभावशाली नहीं मानी चाह सकती है। इस प्रकार महविर प्रसाद दुवेदी ने अपने निभंद में कवीता कर्तव्य में यह बतलाने का प्रयास किया गया है कि हिंदी की कवियों को कवीता लिखते समय किल-किल बातों का ध्रान रखना चाहिए। हिंदी के कवियों को समय और समाज की रूची के अनुसार सब बातों को विचार करके यह लिखना चाहिए कि कवी का कर्तव्य क्या है अपने मनोगत विचारों को हम थोड़ा ही लिखना चाहते हैं इसलिए कवी ने जंद, भाशा, अर्थ और विशय को जोड़कर इनका सही उचित प्रियोग करके कवीता को लिखना चाहिए कवी कर्तव्य शीर्शक निभन्द में रचनाकार पंडित महवीर प्रसाद वेती का हिंदी खड़ी बोली के विकास में हैद्पुन योगदान माना जाता है उन्होंने सरस्वती नामक पत्रिका का संपादक किया और इसे हिंदी के विकास का केंद्री मंच बनाया उन्होंने हिंदी विकास के लिए अनेक ग्रंत्रों का हिंदी में अनुवात किया अपने कवी कर्तव्य निभन्द में कव्यों को समझाया समझाने के लिए किस प्रकार कवीता लिखनी चाहिए किन विशो पर काव्य रचना होनी चाहिए किन नएने चंदों का प्रियोग करना चाहिए तथा काववे रचना में कभियों को किन-किन से बचा रहना चाहिए आदी के प्रती कभी वर्ग का ध्यान आक्रशित करते हैं इस प्रकार वह बताते हैं कि किन-किन शब्दों का किस-किस प्रियोग होना चाहिए पहला है भाषा प्रियोग जिवेदी जी ने कवी कर्तवे के संभंद में अपने विचार व्यक्त करते वे कहा है कि कव्यों को ऐसी भाषा अपनी रचनाओं में अपनानी चाहिए जिसको सरलता से सभी समझ सके उन्हें चाहिए कि वे ऐसी भाषा अर्थात ऐसे शब्दों का अपनी रचना में प्रियोग ना करें जिससे उनके द्वारा रचित कवीता का अर्थी इसपस्ट ना हो सके इसके साथ ही व्याकरणों के नियमों की भी अभिलना भाषा प्रियोग की द्रस्टी से नहीं की जाने चाहिए इसके साथ ही भाषा के प्रगर्तिक नियमों का पालन करने के लिए कव्यों और लेककों को बोलने और लिखने की भाषा में एक रुपता रखनी चाहिए कवियों को लिखने के लिए शुद्ध भाषा का प्योग करना चाहिए व्याकरण का विचार ना करना तवी की द्वेविशेद अज्ञानता का सुचक होता है कभी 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 व्याकरण के नियमों की और रस्पी पात तक नहीं करते ब्रज भाषा की कवीता में कवी जन मनमाने मिरूंकुष्ता दिख्राते हैं यह उचित नहीं है जहां तक को सके शब्दों का मूर गूप नहीं विदरना चाहिए इस प्रकार कभी में भाषा के प्रियोग का उचित प्रियोग होना चाहिए अगली जो कवी करतव्य में जो विचार मिशेषता बताई है वह है अर्त प्रियोग दुएदी जी ने कवीता रचना में अर्त सौंदर पर विशेष ध्रण रखने के लिए कहा है उनका मानना है कि अर्त सौरम में यह कवीता का प्राण है जिस पद में अर्थ का चमतकार नहीं वे कविता नहीं इसलिए कभी जिस विशे का वर्णन कर रहा होता है उसके साथ उसका भावनात्मक संबंद होना चाहिए इसके साथ ही उसमें अश्लिलता एवं ग्रामनता गर्भित अर्थ नहीं होना चाहिए तथा देशकाल वे लोग वृत कोई बात नहीं दोनी चाहिए इससे कवीता का सौंदर नस्ट वोता नजर आता है इस प्रकार अर्थ के बारे में कभी कहते हैं कि धनाक्षरी और सविया आधी लिखने वाले कुछ कवियों ने कवीता में कभी कभी अनेक धिरक्तर शब्द आ जाते हैं कभी कभी शब्दों के ऐसे विक्रित रोज व्यूक्त हो जाते हैं कि उनका अर्थी समझ में नहीं आता ब्रज भाषा की कवीता अत्वा धनाक्षरी या सविया के हम प्रतिकुल नहीं है परन्तु हमारा मत यह है कि अर्थ के सौंदेरे की और कभीों का ध्रान अतिक होना चाहिए शब्दों के आडंबर की और नहीं अर्थी तथा अन्यूप्योगी शब्द का प्रियोग ना लिखे जाने चाहिए ना शब्दों के प्राकर्तिक रूप को विगारना चाहिए शब्दों के विगारने से उनके बिगड़े वे रूप पढ़ने वालों के कान में खटकते हैं और जिस अर्थ में वे प्रियोग पोते हैं उस अर्थ में कभी कभी पोशकता भी नहीं रहती इसलिए कवी, पंडित, महावीर प्रसाद वेदी जी कवीता के सौंदर्य को बताते वे बात करते हैं कि उसका अर्थ इसपस्ट होना चाहिए अगली जो विशेष्टा है वह है विशेचैन कवीता का विशे मनवंजक और उपदेश जनक होना चाहिए यमुना के किनारे किनारे केली ओतुहल का अधभुत अधभुत वर्नन बहुत हो चुका ना परकाया पर प्रबंद लिखने की अब कोई आउचकता है ना स्वय किया के गतागत की पहली दुजाने की चीटी से लेकर राजा प्रियंत पशू, विक्षू से लेकर राजा प्रियंत ननुश्य, बिंदू से लेकर समुंद्र तक जल, अनन्त, आकाश, तत्वी, परवत सभी पर कवीता हो सकती है सभी के उपदेश, सभी के वर्णन से मनवंजन को सकता है फिर क्या कारण है कि इन विश्यों को छोड़ कर कोई कोई कभी इस्तिरियों की चेस्ताओं का वर्णन करना ही कवीता की चरम सीमा समस्ते है इस प्रकार कवीता के विश्य चेहन के संबन में वे कहते हैं कि विश्य का चेहन पूर्ण होना चाहिए और उसमें समस्य पूर्थी के लिए कोई इस्तान नहीं होना चाहिए इस समय संस्कृत तथा अंग्रेजी के कुछ प्रमुक कावियों का अनुवार्थ भी किया जा रहा है लेकिन इससे हिंदी कवीता का उतना लाब नहीं होका इसलिए हिंदी के कवियों को विश्य चेहन के लिए सदा साबधान रहना चाहिए अगली विशेश्ता है कवी का अवतारी रूप दिवेदी जी बताते हैं कि इस संसार में इश्वर या देवता का अवतार कई प्रकार का और कई कार्यों के लिए होता है अनौकिक कार्य करने वाले प्रभावशाली मनुश्य भी अवतार हैं इस आधार पर सभाविक कभी भी एक अवतार रूप हैं वह अपनी प्रतिभा के बल पर द्रश्य जगत के साथ एद्रश्य जगत का शाक्षाख वर्णन करता है वह संसार का मनुरंजन करने के साथ साथ कल्यान भावना से जुड़ा होता है इसके साथ ही कभी अपनी अवलोकन अपनी कल्पना से ऐसी शिक्षा देता है जो व्यक्ति को अंदर ही अंदर प्रेवित कर सम मार्ग की और आकरशित कर देती है अधे कभी का कर्तव्य है कि वह स्वेम को वाग्य देवी का अवतार मान के ऐसी रचना करें जिससे समाज का कल्यान और लोक कल्यान का मार्ग प्रशस्त को अगली है लिवेदी जी बताते हैं कि आजकल हिंदी संक्रांती की अवस्था में है इसलिए हिंदी का कर्तव्य यह है कि वह लोगों को रूची का धान रखकर ऐसे साधरन भाषा में कभीता रचे कि लोगों के मन में पुरानी कभीता के साथ साथ नए कभीता पढ़ने का अनुराग उत्पन्न हो सकती है इतना ही नहीं पढ़ने वालों के मन में नए नए उत्मानों को, नए नए शब्दों, नए नए विचारों को समझने की योगिता उत्पन्न हो सकती है लोगों का ध्यान इस और जागरत को सकी, वे सत्य आख्यानों के द्वारा सामाजिक, नातिक और धार्मित विश्यों की शिक्षा दिनुए अगली विशेषता है कवीता के कुण दिवेदी जी ने कहा है यदि आजकल की कवीता में शास्त्रोत गुरों को छोड़ कर कुछ गुण विशेष कुने चैने, कवीता में साधरन लोगों की अपेक्षा, लोगों की अवस्था, विचार और मनोविकारों का वर्णन हो इसमें भीरज, सहा, स्प्रेन, दया आदी गुरों के उधारन रहे हो कलपना सुष्म और उप्मा आदी, अलंकार गुर ना हो भाशा सहच, सरल, सभाविक और मनोहर होने चाहिए जिसको पाठक आसानी से समझ सके चंद सीधा, परिचे, सुहावना और वर्णन के अनुकुल होना चाहिए अगली जो विशेषता है, वह है, चंद प्रियोग दिवेदी जी का मानना है, कवीता गध्य और पध्य दोनों में पूसकती है इसमें इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि लक्षण हिंग चंदों पर चंदों बद लेक कावे नहीं कहलाता, चंदों बद कवीता को ही पध्य कहा जाता है और चंद में वर्णों और मात्राओं की संख्या निश्यत होती है चंद प्रियोग की द्रस्टी मुझसे कवीता का आस्वार बहुत अधिक बढ़ जाता है उन्होंने चंद प्रियोग की द्रस्टी से बताया थी गिंदे में दोहा, चोपाई, संधनाक्ष्री, सवया, आदी का प्रियोग बहुत हो चुका इसलिए चंद प्रियोग की दरस्टी से कव्यों को ध्यान रखना चाहिए कि वह नए नए चंदों को अपनी कविताम की रचना में अपनाई इस ड्रस्टी से उन्होंने कहा कि हिंदी में दुरुत विल्लंबत, विलंबित, वंशत और वसंत तलेक्ता जैसे चंदों को अपनाना चाहिए उनका प्रचार हिंदी में होने से हिंदी कावे की भाषा और शोभा बढ़ती है इस प्रकारां दुवेदी जी ने कवी करतव्य के रूप में जो विविन विचार व्यक्त किये हैं वे अपने आप में उपादय है और कवी कर्म के लिए प्रेणा जनत है धन्यवाद प्रक्री